स्वागत आपका एक और वीडियो के अंदर और यह जो चावी आप मेरे हाथ में देख पार हुए चावी हमारी ब्लाउंग करती है इस टोड़क को यह है आपके सामने ट्विट्टिफोर एमजी ग्लॉस्टर डेजर स्टॉम एडिशन जो कि अभी हाल फलाल में ही एमजी ने किया है और यह इसकी टॉप एंट्रम के ऊपर बेज़ तो इसके अंदर एडास वगरा जैसे सारे फीचर्स आपको देखने के लिए मिलते हैं और यह कूल सा किलर आपको अब इसके अंदर देखने के लिए मिलती है उन सबी चीज़े को बारे में बातचीत करेंगे और इसक नाम है उसी तरीके से इसको प्रेजेंट भी किया गया है यहां पर तो इसकी प्राइजिंग में आपको बता देता हूं तो यह आपको कॉस्ट करती है और और कीमत की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं 50 लाग के आसपास से आपको और पढ़ जाएगी अभी इस प्राइज पर इस Special Edition के अंदर Desert Storm Edition के अंदर क्या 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 चीज़ें आपको देखने के लिए मिल जाते हैं उनके हम एक एक कर के बात चीत करते हैं फीचर्स में टॉप नौच है लुक्स में माचो लगती है और काफी बड़ी प्रोफाइल है अगर आप इसको इसके पास आगे देखते है तो मतला वीडियो में तो चीजें जास नहीं हो पाती है एक जैक्ली जासर नहीं हो पाती है कुछ कुछ चीज आप समझ सकते हो बड़ जो रिएल फील है वो आपको प्रोड़क्ट के पास आके पता चलती है अभी क्या का चीज़ें है उनकर्चीत करतें गाडी की चाविस से भी स्टार्ट करते हैं तो कुछ इस तरीके के हाँ पर की फोब आपको देखने के लिए मिलेगा यहां पर तीन कंट्रोल्स आपको मिलते हैं तो उसको लॉक करने के लिए बटन है और इस बटन को hold करके रखोगे, तो boot आप अपना access कर सकते हो, electric tailgate इसके अंदर आपको मिल जाता है, काफी handy सी, काफी premium सी और काफी light-witted key आपको यहाँ पर देखने के मिलती है second key for भी आपको कुछ इसी तरीके का देखने के मिलेगा, अब इसको रख लेते हैं pocket में product की हम बातचीत करते हैं, तो यह मैंने आपकी screen पर, हाँ पर mention करते हैं इसके dimensions, देख लेना, actual में इसकी length, width, height क्या है, ताकि आप idea लगा सको कि हाँ भई, है तो बहुत बड़ी size में, fronts हम start करते हैं, तो front में आप देखोगे यहाँ पर dual projectors आपको देखने के लिए मिलते हैं, जो कि आपको white light ही offer करेंगे और थोड़ा red insert है हाँ पर आपको मिलेगा देखने के लिए, जो कि आपने black storm edition के अंदर भी देखा होगा, open side इसके DRLs वगर आपको मिल जाते हैं नीचे halogen base हाँ पर fog limbs आपको मिल जाते हैं, यह vents वगरे जो आप देखे होगे सब यहाँ पर functional है, काफी बड़ी सी grill यहाँ पर आपको मिलती है glossy black grill, MG का logo है 360 degree camera का अंदर आता है तो उसका एक camera है हाँ पर placed आपको मिलेगा, front में parking sensors आपको मिल जाते हैं और नीचे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से hooks वगेरा भी हाँ पर दीए हुए हैं company ने, बाकि chrome के थोड़े थोड़े टीटमेंट्स आपको मिल लेंगे यहाँ पर front में आप देख सकते हो और इन corners के उपर भी आप देख सकते हो front से काफ जादा एक्रसिव लगती है और जब आपको इसका टायस साइज में बताऊँगा तो आप उसी साइड यह लगाने कोशिश करना है कि प्रोफाइल कितनी बड़ी होगी तो साइड में आते हैं इसके यह थी front की बादचीत काफी अमेजिंग से हैं पर आपको मिल जाता है क्लैडिंग का रेशो बगर आप देख सकते हो काफी अच्छा खासा यहाँ पर दिया वाई गाड़ी की पूरी प्रोफाइल को पर अच्छे तरीके से यहाँ पर सूट करता है यहाँ पर गुडियर के टायस मिलता है आपको और उसका टायस सेक्शन है 255 55 R19 15-19 इंच के ग्लॉसी ब्लैक यहाँ पर आलोइज मिलता है आगे और पीछ आपको यहाँ पर डिस्क प्रेक ही रेखने के लिए और यहाँ पर आगे और पीछे जो कैलिपर्स दियो है दोनों रेटिकलर से हाइलाइट कियो है कापी बड़े-बड़े उसे ORVMs आपको मिल जाते है ग्लॉसी ब्लैक है जो मेजर्टी पार्ट है वो ग्लॉसी ब्लैक है साइड कॉर्नर जो है थोड़े सिल्वर हाइलाइट है इंडिकेटर से कैमरा की प्रेस्मेंट यहाँ पर मिल जाती है नीचे साइड यह फ्रेंग यहाँ पर देख पा रहे हो जो इसको भी पिलाउसी ब्लैक कर दिया है साइड फ्रेंग जो आप देख रहे हो सब कुछ यहाँ पर लॉसी ब्लैक है लॉसी ब्लेक है यहां पर डिफॉगर है वाइपर है वॉशर है सारी चीज़ आपको दी हुई है यह आप देख लो थोड़ा अल्ट्रावाइड पर यहां पर LED टेल लेंस आपको मिलते हैं काफी हूज 4WDraz आपको मिलेगा क्रोम स्टेप्स हैं गोट यहां पर करें लेते हैं तो यहां पर यह एक मेखनेटिक बटन आएगी , जैसे एक बार पेस करते ही बूट आप अपना इस तरीच के से एकसरी सकते हूं और यहां पर अच्छी खासी स्पेस आपको मिल जाती है और यहां तो बूट रहा सारी चीज आपको मिल जाती है और इसको एक बटन दबागर कुछ इस तरीके से आप बंद भी कर सकते हो तो काफी कूल सा फीचर मुझे लगता परसनली इतनी बड़ी गाड़ी है तो यह और अब ही चलते हैं गाड़ी के इंटीर में तो यह लोग जी काफी स्मूटली घूल जाते हैं डोर पैनल्स और यह आप देख सकते हो डोर पैनल कुछ इस तरीके से हैं सारी चीज़े एकदम ब्लैक डाग क्यों हैं यहां पर अपॉल्स्ट्री प्लास्टिक एन रॉल सारी यहां पर एकदम ब्लैक हैं तो काफी जो एक रगीड सी लुक आती है काफ एकदम डार्क मार्क टाइब जो लुक आती है और एक अच्छी वाइब देती है अगर आपको ब्लैक इंटियर्स पसंद आ तो एक नजर में पसंद आ जाएगे आपको यह चीज बाइकि डूर पैनल है और यहां पर आप देखोगे तो अपने खोड़ने के लिए अलग से एक बिटन दी हुई है कुछ इस तरीके से यहां पर से नीच तक कुछ इस तरीके से नाइस एकदम मजाद आएगा आपको फाइन है सारी चीज है और यहां आप दखाता हूं आपको कुछ चीज है लाइक है तो यहां पर इस बात करेंगे जब अंदर चलेंगे यहां पर थोड़ी मिल जाती है और नीचे कि साइड बॉनने का लिए और आपको मिल जाता है दो पैडल्स है और डड़ पैडल के लिए आपको प्र प्लेश्मेंट द कि काफी सॉलिड यहां पर थर्ड आती है और यह मैं आप को अन करके दिखा देता हूं तो पहली चीज तो आप यह इंट्रफेस वगरा देखो लेयाउट देखो वन एक्स पर आपको देखाता हूं अल्ट्रावाइड में शायद आपको समझना यह चीज यह आप देखो हो जाता है इसके अंदर भी देख लो कुछ इस तरीके से वेलकम फीचर आता है जब भी आप यह स्विच ऑफ करोगे इग्नीशन ऑफ करोगे सीट आटमेटिकली पीछे चली जाती है और जब अन करोगे गाड़ी को तो आपकी सैट की हुई पोजिशन पर आटमेटिकली आ बीच में यह काफ बड़ी से डिस्प्ले मिलती है जिसमें गाड़ी से लेटर जितनी भी इन्फरमेशन से वो सब आपको डिजीटल फॉर्म में ही मलेंगी लाइक कितने क्लूमटा गाड़ी चली है टाइम क्या है आउटसाइड टैंप्रेचर क्या है और फ्यूल टैंप्र क्रूज कंट्रोल से लेटर जितने कंट्रोल वो आपको मिल जाते हैं आप अपने मीडिया के कंट्रोल आपको मिल जाते हैं यह माइनस का है यह प्लस का है इसकी एडजेस्टमेंट की बात करें तो यह आपको टिल्ट एंड टेलेस्कोपिक दोनों आप्शन के साथ मिलेगा ये भी एक अच्छी चीज यहाँ पर मुझे लगी बाकि यहाँ जाते हैं वाइपर्स के कंट्रोल यहाँ पर हेडलम्स और इंडिकेटर्स के कंट्रोल आपको मिल जाते हैं और डैशबूर्ड एक सेगन दिखाता हूँ उसे पहले उपर आप देख लो पूरी पैनरॉमिक संरूफ आते हैं पर और इस शेड को हटाने के लिए अलग से यह बटन भी दी हुई है कंट्री ने तो इंडिवीजियोली अगर आपको यह शेड हटाना हो तो आप यह चीज भी कर सकते हो ज़रूरी निए कि आपको एक बा इसको और इन हैंस कर देती है बाकी यहां पर वैनिटी मिरर है लाइट के साथ है यह और यहां पर भी आपको यह कुछ इस तरीके की वाइट एंडिडी लाइट देखने के लिए बड़ी है और इधर की साथ और अभी डैश बूर्ड की बात चीट कर रहे हैं तो यह वान ए कनेक करके चला सकते हो 360 एपल कार प्लेंड और ऑट अगरा एसी से जितने रिलेटेड इन्पोटेंबन सिस्टम यहां पर आपको मिलता है एसी वैंड साब देखो क्या स्लीक डिजाइन भाई मस लगता एकदम है जालाइट की बटन है और यहां पर आपको एसी से रिलेटेड जितने कंट्रोल से वह देखने के मिल जाता है गाड़ी के अंदर थ्री जोन एसी आता है यह पैनल से आप देख सकते हो नीटन क्लीन इन्हें खोलोगे तहां पर चारजिंग सॉकेट एक पोर्ट और यह सारी चीज आपको मिल जाती है यह कुछ और कंट्रोल से हां पर मिल हैं और इससे कुछ इस तरीके साब एक्सेस कर सकते हो अपने आमरेस्ट को और काफी डीप स्टोरी आपको मिलती है काफी जादा डीप और यह कुछ इस तरीके से हैं चीज़ें और यह भी फुली सॉफ्ट है मतलब जितना भी आप देख रहे हो सब यह लैदर ही मिलता आप अब कि वो सारी चीजर फिलफुल कर सकती है कि आपको एक फैमिली कार चीए आपको एक आफ रोडर चीए आपको एक डेली कबनीटर चीए तो उन सब के बीच में यह पर पीछे की स्पेस चैक आउट करने ही बात बताता हूं आपको और अभी मैं आपको दिखाया था है उस यह seat 60-40 का option के साथ हाँ पर मिलती है, 7-seater है, 6-seater का option भी आपको मिल जाएगा, तो यह चीज कुछ इस तरीके से है, upholstery आप देख सकते हो, neat and clean एकदम, काफ़ी जादा fine, मतलब कोई single wrinkle आपको नहीं मिलेगा seats के उबर, और यह seat को टरंबल करने के लिए दी हुई है, एक liver, यहाँ पर ISOFIX, 4 seat mounts भी आपको मिल जाते हैं, यहाँ पर pockets मिलती हैं, दो नवी seats पर, और crab handles है, sunroof, roof mounted AC vents वगर आपको मिल जाते हैं, और यहाँ पर जो AC आता है, 3rd row के लिए उसके अलग से controls दी हो है, अब यह अंदर ही चलता है, और अंदर चलके मैं आपको चीज दिखाता मिल जाता है, space for guard है, हाँ पर मिल जाती है, आपको बढ़ इसी panoramic sunroof आती है, और यहाँ पर एक दो, तीन crab handles है, यहाँ पर इक साथ है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, एक वहाँ पर है, और कुछ इस तरीके से जगा जगा पर, मतलब जहां पर नीड है, वहाँ पर crab handle गाडी में आपको मिल जाते है, रूपांटेटेश इवेंट से सीट पैल, जो है, कुछ इस तरीके से height adjustment के साथ मिलती है, और यह पीछे से कुछ ऐसे दिखता है, dashboard का व्यू, काफी neat and clean सा, और काफी futuristic ही लगती है, क्या ख्याल है, आपको मुझे बताना comments में, बाकी यह ती स सबसे बहतरीन चीज मुझे लगी इस गाड़ी के बार में, कि इतना बड़ा bonnet है, इतनी बड़ी गाड़ी है, यह चीज़े होनी चाहिए, हाथ से उठाना पड़ता है, उसमें बहुत जादा effort लगता है, बहुत heavy होता है, यह परिशान करता है, एंजिन के बाद चीत करता ह तो यह है आपके सामने इसका engine बे, MG Twin Turbo हैं पर mention भी है, काफी बड़ा सा engine compartment है, और hydraulic studs, प्लस point, अभी इसको एक सेक्ट बंद कर लेते हैं, फिर मिलते हैं बटावट से, तो यह थी आपके सामने 2024, MG Gloster, Desert Storm, Top and Trimthy, 7 Seater, 4x4, Diesel Automatic, प्राइज वेगरा सब कुछ आपके साथ शे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, और वीडियो को आगे शेर भी कर देना, अगर इस budget के अंदर आपके नोन में कोई एक ऐसी बड़ी सी SUV प्लैन कर रहा हो, तो यह वीडियो जरूर शेर करना, कि भाई यह चीज भी आप चेक आउट कर सकते हो, मार्केट के अंदर कुछ नया आया है, तब तक के लिए, बाई